Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, आज इस वीडियो में मैं फाइव States Quota counseling के बारे में आपको अपडेट दूंगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं पांडिचेरी स्टेट की। तो पांडिचेरी स्टेट में जिन कैंडिडेट ने ऑलरेडी अप्लाई कर रखा है उनको प्रेफरेंस दोबारा से रीअरेंज करने का मौका दिया गया है। आप इसको लॉगिन करके रीसेट करके दोबारा से इसको अरेंज कर सकते हैं चॉइस फिलिंग के प्रेफरेंस को। तो ये एक पांडिचेरी स्टेट की अपडेट है और इसकी जो लास्ट डेट है वो थर्टीन जनवरी यानी कि आज शाम छः बजे तक रखी गई है। तो अगर आपने पांडिचेरी में registration कर रखा है तो यहाँ विलिंगनेस सबमिट करना है और उसके बाद में अगर आप प्रेफरेंस रीसेट करना चाहते हैं, उसका ऑर्डर चेंज करना चाहते हैं तो रीसेट प्रेफरेंस करके ऑर्डर चेंज कर सकते हैं। तो ये पांडिचेरी स्टेट कैंडिडेट के लिए है जिन्होंने मैनेजमेंट कोटा के लिए भी अप्लाई कर रखा है। इसके बाद में हम बात करते हैं उड़ीसा स्टेट की। तो उड़ीसा स्टेट ने भी अपना counseling का शेड्यूल जारी कर दिया है। तो इसमें हम counseling का शेड्यूल सिर्फ registration registration का ही है। मैं आपको यहाँ बता दूं कि हर एक स्टेट ने registration का ही शेड्यूल जारी किया है, अभी first round का शेड्यूल जारी नहीं किया है। ये first round का और बाकी counseling का शेड्यूल एमसीसी की counseling के बाद में जारी किया जाएगा। अभी एमसीसी की counseling का जैसे ही ये शेड्यूल जारी हो जाएगा उसके बाद एमसीसी का first round, उसके बाद स्टेट का first round, फिर एमसीसी का second राउंड, फिर स्टेट का second राउंड, एमसीसी का mop up राउंड, फिर स्टेट का mop up राउंड और फिर एमसीसी का stray vacancy round और स्टेट का stray vacancy round, इस प्रकार से counseling चलती रहेगी। तो अभी स्टेट भी जब तक एमसीसी का शेड्यूल नहीं आ जाता तब तक first round या फिर बाकी counseling का शेड्यूल जारी नहीं कर रहे हैं। इसके बाद में हम उड़ीसा स्टेट के registration की बात करें तो ये registration स्टार्ट हो चुके हैं और इसकी लास्ट डेट एटीन्थ जनवरी ट्वेंटी टू रात ग्यारह बज के फिफ्टी नाइन मिनट्स तक रखी गई है। तो ये आप अगर उड़ीसा स्टेट में admission लेना चाहते हैं तो इसके लिए registration कर सकते हैं। मैं आपको बता दूं कि उड़ीसा एक क्लोज्ड स्टेट है। उड़ीसा में उड़ीसा के डोमिसाइल कैंडिडेट ही admission ले सकते हैं, अदर स्टेट कैंडिडेट यहाँ के लिए अलाउ नहीं है। तो ये एक अपडेट था उड़ीसा स्टेट के लिए। इसकी जो फाइनल स्टेट मेरिट लिस्ट आएगी वो 27 जनवरी को आ जाएगी। इसके बाद में हम बात करते हैं नेक्स्ट स्टेट महाराष्ट्र की। तो आपको पता है महाराष्ट्र स्टेट के registration की जो लास्ट डेट थी वो टेंथ जनवरी 22 थी एक्सटेंड होने के बाद, लेकिन इसको फिर से एक बार एक्सटेंड किया गया है और ये जो अभी registration की लास्ट डेट है वो सेवनटीन्थ जनवरी 22 है। ये जो पहले registration हुए थे उनकी जो मेरिट लिस्ट आनी थी 13 जनवरी को, वो अभी Postponed हो गई है। ये registration कंप्लीट होने के बाद जो सेवनटीन्थ जनवरी 22 को registration कंप्लीट हो जाएँगे, उसके बाद में ये मेरिट लिस्ट जारी की जाएगी। प्रोविजनल जो स्टेट मेरिट लिस्ट है वो बाद में आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा कि ये कब जारी की जाएगी और इसका शेड्यूल भी बाद में आएगा first round और बाकी फर्दर counseling का। तो इसमें जो registration करना है आपको सभी कोर्सेज के लिए एक साथ ही करना है। अभी इसमें जो registration करना है M B B S, B D S, B M S, B H M S, B U M S, B P T, B O T, इसके बाद B S L P, B P O और B S C nursing, इन कोर्सेज में अगर आप admission लेना चाहते हैं तो आपको registration करना है और इसकी लास्ट डेट सेवनटीन्थ जनवरी 22 है। इस स्टेट के लिए मैं आपको बता देता हूं कि महाराष्ट्र भी एक क्लोज स्टेट है। इसमें जो इंस्टीट्यूशनल कोटा है उसकी काफी ज्यादा fees है, उसमें अदर स्टेट कैंडिडेट admission ले सकते हैं इंस्टीट्यूशनल कोटा में, जिसकी एनआरआई के इक्वल की fees है। तो जिन कैंडिडेट को महाराष्ट्र स्टेट में इंस्टीट्यूशनल कोटा में admission लेना है वो अदर स्टेट के हैं, तो वो भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो ये इंफॉर्मेशन थी महाराष्ट्र स्टेट की। अब बात करें हम एमपी स्टेट का, तो एमपी स्टेट ने जो पहले अपना शेड्यूल जारी किया था उसको Postponed कर दिया है। यानी कि एमपी ने पहले एक बार registration स्टार्ट कर दिया था, उसकी कोई लास्ट डेट नहीं दी थी। इसके बाद में जब शेड्यूल जारी किया था उसमें ट्वेल्थ जनवरी इसकी लास्ट डेट थी registration की, तो वो अभी जो पहले इसका शेड्यूल जारी हुआ था वो शेड्यूल अभी Postponed हो चुका है और registration कंटिन्यू है। registration की लास्ट डेट बाद में इंफॉर्म की जाएगी। मैं आपको यहां फिर बता देता हूं कि जब तक all india quota की counseling का शेड्यूल नहीं आ जाता तब तक स्टेट अपनी counseling का शेड्यूल जारी नहीं कर सकता, क्योंकि ये राउंड पहले एमसीसी के होंगे फिर ऑल इंडिया के राउंड होंगे, उसके बाद में ये शेड्यूल जारी किया जाएगा एमसीसी के शेड्यूल के बाद स्टेट के। तो काफी स्टेट अपना registration करवा चुके हैं, बहुत सारे स्टेट्स ने अभी अपना registration स्टार्ट नहीं किया है, जैसे कि यूपी, उत्तराखंड, वेस्ट बंगाल, हरियाणा, जे एंड के, तो इन्होंने अपना registration स्टार्ट नहीं किया है, वो जल्द ही अपना registration स्टार्ट कर देंगे। त्रिपुरा ने भी नहीं किया है, छत्तीसगढ़ ने भी नहीं किया है, झारखंड ने भी नहीं किया है। अभी काफी स्टेट बचे हुए हैं जिन्होंने अपना registration भी स्टार्ट नहीं किया है 21 के लिए, यूजी के लिए।
मैं आपको यहाँ एक चीज और बता देता हूँ कि यूजी व पीजी की जो counseling है किसी किसी स्टेट की सेम वेब पोर्टल पर हो रही है, सेम वेबसाइट पर हो रही है, तो आपने ध्यान रखना है पीजी की counseling का नोटिफिकेशन है या यूजी की counseling का नोटिफिकेशन है। जिन स्टेट में यूजी और पीजी का अलग-अलग पोर्टल है उनमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन काफी स्टेट ऐसे हैं जहाँ पर आपको यूजी की और पीजी के दोनों के नोटिफिकेशन मिलेंगे, तो आपको ध्यान रख के counseling करनी है, अपनी यूजी का नोटिफिकेशन देखते रहना है। अभी जो नेक्स्ट अपडेट है वो है हरियाणा स्टेट के। तो हरियाणा स्टेट के registration अभी स्टार्ट नहीं हुए हैं, ये registration भी जल्द स्टार्ट हो जाएँगे। लेकिन हरियाणा स्टेट ने एक नोटिफिकेशन दे दिया है जिसमें रूल एंड रेगुलेशन बताया गया है कि किस प्रकार से admission होगा, क्या-क्या, अ, उसके लिए कंडीशंस होंगे। इसमें जो परफॉर्मा है, एस सी एस टी जो कैटेगरी के परफॉर्मा है वो भी अपलोड कर दिए गए हैं। इसके अलावा government का और private का fees स्ट्रक्चर भी अपलोड कर दिया है हरियाणा स्टेट ने, उसके लिए नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। तो ये आप एक बार पूरा इसका नोटिफिकेशन देख लें। ये ट्वेल्थ जनवरी 22 का है हरियाणा का नोटिफिकेशन, और इस नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग आप अपनी प्लानिंग कर लें। अगर आप private में admission लेना चाहते हैं तो उसकी fees 12 लाख रुपए समथिंग है private की। एसजीटी यूनिवर्सिटी की fees अलग है उनकी, तो आप उसके अकॉर्डिंग, अ, ये, अ, नोटिफिकेशन पढ़ने के बाद अपना प्लानिंग कर लें कि आपको, अ, कौन से कोटा में admission लेना है, हरियाणा स्टेट में लेना है या फिर अदर स्टेट में लेना है। मैं आपको बता दूँ कि हरियाणा स्टेट एक ओपन स्टेट है, यहाँ अदर स्टेट कैंडिडेट भी admission ले सकते हैं हरियाणा के private medical college में। तो ये, अ, कुछ से 5 स्टेट की अपडेट्स थी। बाकी स्टेट की जैसे जैसे अपडेट्स मिलेगी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूँगा। एमसीसी की अभी counseling स्टार्ट नहीं हुई है, अभी ये जल्द ही स्टार्ट हो जाएगी। जैसे ही एमसीसी का शेड्यूल आएगा, बाकी States का शेड्यूल आएगा, मैं आपको इन्फॉर्म कर दूँगा। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।